वाई कबर सिवानी बंडी से जहां प्रवासी मजदूरों के बीच राशन लेकर समाज सेवी पहुचे हैं शहर के समाज सेवी अमित लोहिया एक खेत में डेरा लगार रह रहे हैं प्रवासी मजदूरों की बीच पहुचे और उन्हें जरुरत का सूखा राशन मोहया करवाया राशन के रूप में मिली मदद के बाद प्रवासी मजदूरों की आखी भी नम हो गई उन्होंने कहा कि कहीं से तो मदद नहीं मिलने पर उन्होंने तो खुद को राम भरो से छोड़ दिया था लेकिन अब मिली मदद के बाद कुछ राहत की किरन नजर आई है समाथ से भी अमित लोहिया का अभार प्रकट किया है गौर तलब है कि शहर में आई हुए प्रवासी मजदूर मजदूरी करने के लिए आई हुए है लोकडाउन लगने के कारण इनके पास कोई काम नहीं है अब इनके पास ना पैसा बचा है और ना ही राशन और ना ही कोई सामाथ सामाथ से वी अमित लोहिया सुखा राशन लेकर मजदूरों को सौपा वही अमित लोहिया ने बताया कि जिस समय उन्होंने राशन दिया तो सभी मजदूर भावुक हो गए और कहा जब तक यह यहां इनके शुखा राशन उपलप्त करवाएंगे वर्तमान में इनके पास 10 दिनों तक का राशन दे दिया गया है